असलाम वालेकुम क्लास 2, I am your math teacher and today we learn page number 89, multiply क्लास हमने इसमें 1s, 10s and 100s multiply करने हैं numbers क्लास 1s में कितने digits होते हैं हमारे पास 1 और 10s में कितने digits होते हैं 2 और 100s में 3 digits होते हैं हमारे पास अब इस वक्त हमारे पास 2 digits मुझूद हैं हमने इने multiply करना है क्लास नीचे वाली value के साथ 3 multiply by 2, 3 2 is a 6, 3 is a 9, 96 is the answer go for the next one, 2 1s a 2, 2 4s a 8, 4 3 is a 12, 1 उपर लिखे हैं क्लास and 2 हाफ पार्ट उसके नीचे 4 3 is a 12, 12 में हम 1 add कर देंगे, इस 1 को add कर देंगे, तो ये 13 हो जाएगा क्लास, 6 का टेबल 5 तक बढ़ना है क्लास, 6 5 तक बढ़ना है क्लास, 6 5 तक बढ़ना है 7 7s are 49, so we write 4, then 9, 6 7s are 42, 42 प्लस 4, 43, 44, 45, 46 तू का टेबल 4 तक बढ़ना है, 4 का एक ही बात है क्लास, 4 तू जा 8, 4 बढ़ना 4, 4 बढ़ना 4, तू कोशन, इस यो हूंबा क्लास, नाउ डिवाइट करेंगे हम, 3 का टेबल हमने इतने टाइमस पढ़ना है क्लास के 18 हमारा सॉल हो जाए, 3 6 तक पढ़ना है, 3 6 तक पढ़ना है, तो हमारे पास 18 आंसर आएगा क्लास, so we write 18, okay, now subtract 18, कुछ नहीं बचा, माइनस करने के बाद, go for the next one, 5 6 तक पढ़ना, 5 6 तक तक पढ़ना हम, 4 7 तक पढ़ना हम, हमरे पास, क्लास, remaining questions, it's your homework, do yourself, work these out, आपने कोशन 5 में देखना है क्लास, इसके अंदर बताया गया है, आपको कि 3 multiply by 50, 3 को हम 50 से multiply करेंगे, तो हमरे पास 150 रूपीज बन जाएंगे, क्लास, solve करके भी आपने देख लेते हैं, यह देखे क्लास, 3 0 सा 0, 3 5 सा 15, so, 150 रूपीज बन रहे हैं, ओके, go for the next one, 2 multiply by 500, 2 को अगर हम 500 से multiply करेंगे, तो हमरे पास 1000 अंसर आएगा, let the check, 2 0 सा 0, 2 0 सा 0, 2 5 सा 10, 1000 अंसर आगे हमरे पास, क्लास, 20 में हम 1 multiply करेंगे, 21 सा 20, last question, 10 multiply by 5, 10, 5 सा 50, so, we write 50, question number 6 देखें, क्लास, fill in the boxes, इसमें हमने क्या करना है, science आपको नजर आ रहे हैं, plus का, minus का, multiply का and divide का, इन questions के अंदर आपको जो boxes नजर आ रहे हैं, blank boxes इसमें आपने बताना है, क्लास, इसमें हमने sign लगानी है, बताना है, कि यहाँ पर multiply आएगा, minus आएगा, कि divide आएगा, 100 में अगर हम 20 minus करते हैं, तो हमारे पास 80 अंसर आएगा, so, we write minus, sign of minus, 4 and 9, हमने इसा क्या, कौन सी sign लगानी है, क्लास के हमारे पास 36 value आजाए, ना ही plus या ना ही minus इसमें आएगा, इसमें multiply की sign आएगी class, because, 4, 9, is the 36, so, we write the sign of multiply, so, for the next, 25 and 5, अब इसमें इसा क्या किया है, value, इसमें कौन सी sign लगेगी class के हमारे पास 20 answer आजाए, minus की sign अगर हम लगाते है class, so, 25 minus 5, we get 20, now, move the second, 35 and 15, okay class, अगर हम 35 के अंदर 15 को add करेंगे, 5 and 5 plus 10 and 3, 4, 5, so, हमारे पास 50 answer आएगा, it means के यहाँ पर plus की sign आएगी, go for the next one, 2 and 5, और यहाँ पर 10 लिगाए class, अगर हम 2 का table 5 तक पढ़ेंगे, यानि के 2 5s are 10, मारे पास 10 answer आजाएगा, it means के यहाँ पर multiply की sign आएगी, okay, last, 8 and 6, यहाँ पर 3 value लिखी भी, just only, अगर हम यहाँ डिवाइट की sign लगाते है class, 6 तरीजा 18, let the check, class आप देख सकते हैं, कि हमने check भी कर लिया है, 6 का table 3 तक पढ़ने से, 6 तरीजा 18, so we write the sign of divide, okay, now move the second question, tick the sums which make rupees 50, आपने tick करना है, उस sum के उपर जिस पर answer 50 rupees आ रहा हो, okay class, अगर हम 10 में 28 plus करेंगे, तो उसका sum आएगा 38, it means कि यह wrong है, हमने 50 वाले numbers के उपर tick करना है, 48 plus 2, 50, it means कि यह right है, तो हम इस पर tick करेंगे, 16 multiply by 6, 96, यह भी 50 नहीं है, 50 rupees नहीं है, इसलिए हम यहाँ पर sign नहीं करेंगे, 100 minus 30, 70 आ रहा है यहाँ यहाँ पर, इसका मतलब है कि यहाँ भी हमने tick नहीं करना है, class, because this is not 50 rupees, okay, 16 plus 34, 50, so we tick mark, 90 plus 45, 135 अंसर आ रहा है, यहाँ भी tick नहीं लगया, class, 16 plus 34, यहाँ हम टिक करेंगे, because this is 50 rupees, 50 minus 0, 50 में अगर हम 0 minus करते हैं, तो अमर पास 50 ही value रहेगी, it means कि यह राइट है, इस पर हम टिक करेंगे, okay, okay class, Allah Hafiz, I hope you understand these questions, remaining questions do by yourself, because it's your homework class, take care, stay home, stay safe, Allah Hafiz.